High court के वकीलों ने बुलाई हड़ताल, जजों के खिलाफ खोला मोर्चा, Bar Association ने बुलाई बैठक, Allahabad high court में हाई वोल्टेज ड्रामा। नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। उत्तर प्रदेश के Allahabad high court के Bar Association ने अपनी कई मांगों को लेकर पिछले दो दिनों में हड़ताल कर रखी है और आज भी यह हड़ताल जारी है। वकीलों के इस हड़ताल के चलते सारा कामकाज ठप पड़ गया है। खास बात यह है कि अब यह हड़ताल जज बनाम वकील बन गई है। इसकी वजह यह है कि Bar Association ने अपने नए प्रस्ताव में फैसला किया है कि High Court में किसी भी केस की सुनवाई के दौरान जजों को माई लॉर्ड या फिर योर लॉर्डशिप नहीं बल्कि सर कहने का फैसला किया है। दरअसल Bar Association ने अपनी मांगों को लेकर बैठक की और चीफ जस्टिस समेत सीनियर जजों के सामने अपनी बात रखी। हालांकि जजों और Bar Association के बीच यह बातचीत किसी नतीजे तक नहीं पहुंची और विफल हो गई। ऐसे में अब यह विवाद जज बनाम वकील बनती नजर आ रही है। वकीलों का कहना है कि जजों के व्यवहार व मनमानी सुनवाई प्रक्रिया के खिलाफ Bar Association लामबंद हो गया है। इस मामले में Allahabad High Court के Bar Association अध्यक्ष अनिल तिवारी ने इस मामले में जानकारी देते हुए कहा कि जज भगवान बनने से पीछे हटे और आम इंसान बनकर न्याय करे। उन्होंने कहा कि यही वजह है कि Bar Association ने फैसला लिया है कि वकील जजों को माई लॉर्ड ना कहकर बल्कि सर कहकर संबोधित करे। इसको लेकर बार काउंसिल की तरफ से एक प्रस्ताव भी पास कर दिया गया है।
Bar Association के अध्यक्ष अनिल तिवारी ने यह भी कहा कि दो दिन से Allahabad High Court में वकील बहिष्कार कर रहे हैं। इसके चलते बार सरकारी और प्राइवेट प्रैक्टिस करने वाले वकीलों पर सख्त हो गया है। इसके अलावा कार्य बहिष्कार के दौरान अगर कोई वकील फिजिकल या फिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उपस्थित होता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इतना ही नहीं, जो भी वकील इस दौरान उपस्थित हुए थे उन्हें कारण बताओ नोटिस भी जारी किया जाएगा। Bar Association ने एक बैठक कर कड़े शब्दों में एक प्रस्ताव पारित करते हुए कहा कि बार खुद को भगवान मानने वाले कुछ माननीय न्यायाधीशों द्वारा किए जा रहे अंदरूनी हमले से न्यायपालिका को बचाना चाहती है। बार एंड बेंच के मुताबिक इस प्रस्ताव में संकल्प लिया गया है कि High Court न्याय का मंदिर नहीं बल्कि न्याय की अदालत है और न्यायाधीश भी भगवान नहीं बल्कि लोक सेवक हैं, जिसके लिए उन्हें सरकारी खजाने से वेतन दिया जाता है और उन्हें आम जनता की सेवा के लिए नियुक्त किया जाता है। हम उन्हें भगवान मानने से इनकार करते हैं। प्रस्ताव में सभी वकीलों से आग्रह किया गया है कि वे न्यायाधीशों को माई लॉर्ड या फिर योर लॉर्डशिप कहकर संबोधित ना करें। हालांकि प्रस्ताव में कहा गया है कि वकील किसी भी सर्वनाम जैसे कि सर, योर ऑनर या मैनी का उपयोग कर सकते हैं। अपने प्रस्ताव में High Court Bar Association ने भारत के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के हालिया बयान का भी हवाला दिया है।
सीजेआई ने अदालतों को न्याय का मंदिर कहे जाने पर अपनी आपत्ति जताई थी और कहा था कि न्यायाधीशों द्वारा स्वयं को उन मंदिरों के देवता समझ लेना एक गंभीर खतरा है।
अब इस प्रथा के इतिहास में जाएं और टटोले कि आखिर इस प्रथा की नींव भारत में कैसे पड़ी और इसकी शुरुआत कैसे हुई, तो कई चीजें निकलकर सामने आती हैं। दरअसल अदालत में वकील जजों को सम्मान सूचक शब्दों में संबोधित करते हुए माई लॉर्ड कहते हैं। विशेष सम्मान देते हुए जज को पवित्र और ईश्वर के जैसा माना जाता है, इसलिए अदालत में वकील लोग जज को माई लॉर्ड कहते हैं। भारत लंबे समय तक ब्रिटिश हुकूमत के अंतर्गत रहा और भारतीय न्याय व्यवस्था को ब्रिटिश हुकूमत ने चलाया। ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा जजों की नियुक्ति की जाती थी और ब्रिटेन के ही अनुसार अधिवक्ता इन जजों के सामने उपस्थित होते थे। जैसा कि ब्रिटिश में जजों को माई लॉर्ड कहकर संबोधित किया जाता है, इसी प्रकार भारत देश के अंदर भी यही संबोधन प्रचलन में आया और अब भी चल रहा है। हालांकि बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने वकीलों से आग्रह किया कि जजों को माई लॉर्ड कहकर संबोधित करना बंद किया जाना चाहिए और अब जजों को माई लॉर्ड के स्थान पर श्रीमान या महोदय कहकर उनको संबोधित करें। इसके बावजूद भी कुछ जज इसे पुरानी प्रथा की तरह ही कायम रखना चाहते हैं और इसी वजह से Allahabad high court में जज और वकील अब आमने सामने हैं। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट में एक सुनवाई के दौरान वकीलों द्वारा बार-बार माई लॉर्ड और योर लॉर्डशिप कहे जाने पर एक जज ने नाखुशी जताई थी। जस्टिस ए एस बोपन्ना की अध्यक्षता वाली पीठ में शामिल न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा ने एक नियमित मामले की सुनवाई के दौरान एक सीनियर वकील से कहा था कि आप कितनी बार माई लॉर्ड कहेंगे, यदि आप यह कहना बंद कर देंगे तो मैं आपको अपनी आधी सैलरी दे दूंगा। कोर्ट में बहस के दौरान वकील से जज को हमेशा माई लॉर्ड या योर लॉर्डशिप कहकर संबोधित करते हैं। इस प्रैक्टिस का विरोध करने वाले अक्सर इसे औपनिवेशिक युग का अवशेष और गुलामी की निशानी बताते हैं। जस्टिस नरसिम्हा ने कहा था कि आप इसके बजाय सर का उपयोग क्यों नहीं करते। उन्होंने आगे कहा कि अन्यथा वह गिनना शुरू कर देंगे कि वकील ने कितनी बार माई लॉर्ड शब्द का उच्चारण किया है। इतना ही नहीं, 13 अगस्त 2020 को सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस एस ए बोबडे और एक वकील के बीच रोचक बातचीत हुई। विषय था अदालत को कैसे संबोधित किया जाए। सीजेआई की अध्यक्षता में पीठ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक मामले की सुनवाई कर रही थी, जिसमें एक वकील ने उन्हें संबोधित किया योर ऑनर।
जिस पर सीजेआई बोबड़े ने पूछा, क्या आप अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में हैं? सीजेआई के अनुसार योर ऑनर का प्रयोग भारतीय नहीं बल्कि अमेरिकी करते हैं। वकील ने दलील दी कि कानून में ऐसा कुछ भी नहीं जिससे यह तय हो कि वकील अदालत को कैसे संबोधित करे। बता चले कि 6 जनवरी 2014 को सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने, जिसमें तत्कालीन सीजेआई जस्टिस एच एल दत्तू और एस ए बोबड़े शामिल थे, एक वकील शिवसागर तिवारी की ओर से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की जा रही थी, जिसे खारिज कर दिया गया था। याचिका में माई लॉर्ड और योर लॉर्डशिप शब्दों का प्रयोग करने पर प्रतिबंध की मांग की गई थी, जिसको लेकर कोई सहमति नहीं बन पाई। उनकी दलील थी कि यह शब्द गुलामी के प्रतीक है, न्यायालयों में इनके इस्तेमाल पर सख्ती से रोक लगाई जानी चाहिए। इतना ही नहीं, Bar Council of India BCI ने 2006 में एक प्रस्ताव पारित किया था, जिसमें निर्णय लिया गया था कि कोई भी वकील जज को माई लॉर्ड और योर लॉर्डशिप कहकर संबोधित नहीं करेगा, लेकिन अब तक प्रैक्टिस में इसका पालन नहीं किया जा सका है। जज खुद को भगवान की तरह पेश करते हैं। Allahabad high court bar association के संयुक्त सचिव प्रेस पुनीत कुमार शुक्ला ने प्रेस नोट जारी कर इस बारे में जानकारी दी है। गौरतलब है कि Allahabad high court के वकील अपनी विभिन्न मांगों को लेकर बुधवार से ही हड़ताल पर हैं। High Court Bar Association का आरोप है कि अदालतों में वकीलों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है और उन्हें अपमानित किया जाता है। मुकदमों की लिस्टिंग से लेकर सुनवाई तक में मनमानी की जाती है। जज खुद को भगवान की तरह पेश करते हैं। आगे भी जारी रहेगा हड़ताल। Bar Association की बैठक में पिछले दो दिनों से चल रही हड़ताल को आगे भी जारी रखने का फैसला किया गया है। इस फैसले से यह साफ हो गया है कि वकील अब शुक्रवार को भी कामकाज नहीं करेंगे और हड़ताल पर बने रहेंगे। बैठक में यह भी तय किया गया कि Bar Association के हड़ताल के ऐलान के बावजूद जो वकील अदालत में पेश हुए थे या उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बहस की थी, उनकी सदस्यता निरस्त कर दी जाएगी। ऐसे वकीलों को ब्लैकलिस्ट किया जाएगा और उन्हें कोई सुविधा नहीं दी जाएगी। इसके अलावा उन्हें दोबारा सदस्यता भी नहीं मिलेगी। इस पूरे विवाद में सबसे ज्यादा चिंता की बात यह है कि इस मतभेद के कारण आम जनता काफी परेशानियों का सामना कर रही है। High Court में हड़ताल की वजह से सारे कामकाज रुके हुए हैं। ऐसे में देखना यह है कि जजों और वकीलों का यह टकराव कहां जाकर रुकता है और किसकी जीत होती है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।